अल्ला हमारा मालेक, हमारा रभ, हमें पैदा करने वाला लेकिन क्या हम उसे वैसे जानते हैं, जैसे उसे जाननी का हख है तो चल squishy, अल्ला को जानने की कोशिश करते हैं उन प्यारे नामों से, जो अल्ला ने हमें सिखाए Attributes of Allah आजे माविश के साथ शुरू करती हूँ अल्ला के नाम से जो नहायत महरबान और नहायत रह्म करने वाला है हमारा आज का पहला अस्मावल हुसना है अल्बासित बासित का लफ्स निकला है बे सीन तोईसे सब्त कहते हैं कालीन को कालीन जो जमीन को ढाप लेता है सब्त कुली जमीन को कहते हैं सब्त कुछ पहलाने या बढ़ाने को भी कहते हैं सब्त के माइने किसी शेय को बढ़ाना भी है और हाथ को बढ़ाना भी जैसे आप हाथ लंबा करके किसी चीज तक पहुचने की कोशिश करते है बासित उसको कहते हैं जो आगे बढ़े या वो जो किसी को आगे बढ़ा दे किसी शेय को फैला दे किसी चीज में इजाफा करते बासित काबित का उलट है काबित एकटा करने वाला जबके बासित पहलाने वाला अल्बासित हमारा रब है वो पहला देने वाला बढ़ा देने वाला रब है वो कैसे बढ़ाता है अल्ला अल्बासित के ही सारे खजाने है छुपे हुए भी और जाहर भी उससे मांगेंगे तो वो भी अता कर सकता है जहां आपका गुमान भी ना था सब्थ कालीन को कभी कबार फोल्ड करकर रख दिया जाता है और वो सिमर्ट जाता है साइस उतना ही रहता है बस फोल्ड हो जाने के बाइस हमें महदूद सुकड़ा हुआ नजर आता है अलबासे जब चाहे उसे पहला दे रिस्क के जराए भी मौजूद होते हैं लेकिन बाज अकाद हमारी नजरों से उजल होते हैं हम तगदो करते रहते हैं और यू होता है कि हमें वहां से जॉब आफर होती है जिसके बारे में हमने सोचा भी नहीं होता कभी यू भी होता है कि हम किसी मकसूस चैकी चाहत में अर्सी तक खुद को हलकान करते हैं लेकिन अल्ला ने वो चीज हमारे लिए रखी ही नहीं होती उससे कुछ बहुत बेहतर होता है चो कहीं और हमारा म Municipisर होता है हम जद्ड जहित किसी और चीज के लिए करते हैं और हमारे नसीब में उससे कहीं बहुतर शेह हमारा इंतिजार कर रही होती है अलपासित आपके लिए वसाईल बैदा करता है लेकिन उनको पाने की जद्दु जहत यकीनन आपको खुद करनी है वो आप पर अपने खजाने खोल देगा सिंदगी में कितनी ही बड़ी मुश्किल क्यों ना आ जाए आपकी कितनी ही कोई कीमती शेक क्यों न छिन गई हो बस इतना याद रखिए कि रोकने वाला भी रब ताला ही था और वो ही खोलने वाला भी है और ये तब होगा जब हम अपने रब पर भरोसा करेंगे जब हमें यकीन होगा कि सारे जवाब उसके पास है सारे हल वो ही समझाएगा और सारे रास्ते उसी की तरफ जाते हैं अल्ला, अल्समद, वो जो जिसके हुक्म के बगएर कुछ नहीं हो सकता वो जो जिसकी तरफ तमाम मामलाद भीजे जाते हैं जिनके बारे में कोई और फैसला कर ही नहीं सकता अल्समद, लोगों को अपनी जरूरतों को पूरा करने के काबल बनाता है कुरान मजीद में अल्Л ताला ने खुद को अरसमत सिर्फ एक सुर्ष इखलास में कहा सुर्ष इखलास मुक्तसर पर इंतहाई खुबसूरत सुर्ष है अल्ल था की वहदानियत और समधियत उसकी बेमिसाली का पेयान है इخलास हमें बताती है अल्ला एक है और वो ही सबकी जरूरियात को पूरा करने वाला है उसके सिवा किसी और से मदद हासल नहीं हो सकती अल्ला की नाम अलकादिर वल्मुक्तदर यानि मुकम्मल कुदरत वाला मतलग कुदरत रखता है अल्कादिर ही है जो हर चीज़ पर कुदरत रखता है सारी कुदरतों का मालिक है कुदरत क्या होती है इक्तियार ये बेसिकली इक्तियार है हर शेय पर कुदरत नीचर को भी कहते हैं यानि फित्रत हर शेय को जिन्दगी देने वाला अल्कादिर ही है कदीर, कादर, मुक्तदर अरबी जबान के लफ्स काफ, डाल, रे की जड़से हैं जिनके माइने टाकत हासल करना, काबिल होना, किसी चीज़ को तक्सीम करना, फर्मान या हुकम देना और गालिप होना वो ही है जिसका हुकम हर हाल में गालिप रहता है अलकदीर पर इमान का मतलब ये है, कि आप खलूसी नीद के साथ ये समझ कर अमल करें कि आपका अजम और आपका अमल आपके रब के हाप में है, और वो आपको कामियाबी अता करेगा ही, अगर आप महनत करेंगे जो मामलाद आपके हिसाब से हुए इसका मतलब ये है कि आपका और आपके रब का मनसूबा एक ही था और जो नहीं हुए उस पे आपने थाबित कदम रहना है कि हल बासित आपकी तंगियां समीर कर रास्ते खोल देगा अस समत आपकी जरूरियात पुरी करेगा अलकादिर अलमुक्तिर ही तमाम कुद्रतों का मालिक है